Friends, welcome to my YouTube channel. Today I am going to start UGC NET first paper. Friends, मैं UGC-NET First Paper का previous year paper solve करवा रही हूँ, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आइए देखते हैं। पहला है शिक्षण के बोधात्मक बोधात्मक स्तर के पांच चरणों में, शिक्षक के बोधात्मक स्तर के पांच चरणों में मोरी, मोरिसन के अनुसार मोरिसन के अनुसार को आरोही क्रम में स, में संयोजित कीजिए, आरोही क्रम में संयोजित कीजिए। इसमें क्या है, पहला सही है, पहला सही है, यानी सबसे पहले आपका क्या आएगा, संवेषण आएगा। सबसे पहले संवेषण आएगा, उसके बाद प्रस्तुतिकरण आएगा, फिर उसके बाद आत्मीकरण आएगा, फिर उसके बाद संगठन आएगा और उसके बाद फोर्थ वाला आत्मीकरण आएगा, फोर्थ वाला आपका आएगा सस्वर पाठन। इसका थोड़ा डिटेल देख लेते हैं, आइए देखते हैं। देखिए, बोधात्मक शिक्षण में शिक्षक का यह प्रयास होता है कि वह छात्रों के बौद्धिक व्यवहार व्यवहार को अधिक से अधिक बढ़ाने में छात्रों की सहायता करे। इसमें शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों का सम्मिलित प्रयास होना चाहिए। अमेरिकन कॉलेज डिक्शनरी में अवबोध की परिभाषा दी गई है, यथा अर्थ ग्रहण करना, विचार को ग्रहण करना, समझना, किसी वस्तु से पूर्ण रूप से परिचित भाषा में किसी शब्द के अर्थ प्रयुक्त संदर्भ में समझना, किसी तथ्य को स्पष्ट रूप से जानना तथा ग्रहण करना आदि। अब देखिए इसके जो कौन-कौन से इसके इन्होंने रूप दिए हैं उसके बारे में आइए जानते हैं। पहला है मोरिसन ने, मोरिसन के बोधात्मक स्तर के शिक्षण का प्रारूप इस प्रकार है। कौन-कौन से प्रारूप है मोरिसन का? उद्देश्य में इस स्तर में शिक्षण रटने की अपेक्षा समझने पर बल दिया जाता है। इनकी संरचना के पांच, पांच रूप हैं, उन्होंने पांच रूप दिया है। पहला अन्वेषण, पहला क्या है अन्वेषण, दूसरा प्रस्तुतिकरण, तीसरा आत्मीकरण, चौथा व्यवस्था और पांचवा वर्णन। व्यवस्था को संगठन भी कहा जाता है। वर्णन को जो है आपके इसमें देखिए अन्वेषण में संश्लेषण दिया था क्वेश्चन में, तो अन्वेषण को संश्लेषण भी कहा जाता है, व्यवस्था को संगठन भी कहा जाता है। और वर्णन, वर्णन करना यानी अभिव्यक्त करना भी होता है, इसको, इसको दूसरे शब्दों में वर्णन करना या अभिव्यक्त करना भी कहते हैं। अब आइए देखते हैं अन्वेषण में क्या क्या है। अन्वेषण, इसमें शिक्षक द्वारा प्रश्न, शिक्षक द्वारा छात्र से प्रश्न पूछा जाता है, जिससे छात्र के पूर्व ज्ञान का परीक्षण किया जाता है। इसी आधार पर शिक्षक नवीन ज्ञान प्रदान करता है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है, दूसरा है प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में क्या क्या है? प्रस्तुति इस चरण में शिक्षक पाठ्य वस्तु के इस इस इसमें क्या होता है, शिक्षक पाठ्य पाठ्य वस्तु के छोटे छोटे खंडों में क्या करता है, पाठ्य पाठ्य वस्तु को छोटे छोटे खंडों में विभाजित कर क्रमवार तरीके से छात्र के सामने प्रस्तुत किया जाता है और साथ ही साथ शिक्षक छात्र का भी मूल्यांकन करता है। शिक्षक छात्र का भी मूल्यांकन भी करता है कि छात्र को कौन सी वस्तु समझ नहीं आई। उसके बाद आपका आता है आत्मीकरण। आत्मीकरण क्रिया क्रिया में क्या क्या शामिल है? आत्मीकरण में तीसरे नंबर पे आपका आता है आत्मीकरण। आत्मीकरण में पाठ्य वस्तु की गहनता पर बल देना, विद्यार्थियों को कक्षा कार्य व गृह कार्य गृह कार्य देना, छात्रों को विषय वस्तु के सामान्यीकरण का अवसर देना, इसमें शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों को निर्देशित करना। पांचवा है पाठ्य वस्तु को के स्वामित्व का पाठ्य वस्तु के स्वामित्व का परीक्षण किया जाता है। फिर चौथा है आपका, चौथा है इसमें छात्रों द्वारा समझी गई विषय वस्तु को बिना किसी सहायता के लिखा जाता है। व्यवस्था में क्या होता है, व्यवस्था को संगठन भी कहते हैं। इसमें छात्रों द्वारा समझी गई विषय वस्तु को बिना किसी सहायता के लिखा जाता है। वर्णन, इसमें छात्रों द्वारा सीखी गई वस्तु को कक्षा में मौखिक रूप से प्रस्तुत करना होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिक्षण के एडीडी एडीडीआई मॉडल में डीडी का अर्थ क्या है? शिक्षण के एडीडीआई मॉडल में डीडी का अर्थ क्या है? डीडी का इसमें अर्थ है अभिकल्प और विकास। अभिकल्प और विकास। डीडीआई मॉडल, शिक्षण के डीडीआई एडीडीआई मॉडल का अर्थ है अभिकल्प और विकास। आइए देखते हैं नेक्स्ट। हर सफल शिक्षण अनुभव को, हर सफल शिक्षण अनुभव को पहले पूरी तरह से नियोजित करने की आवश्यकता होती है, जिससे शैक्षिक प्रौद्योगिकी एक विशेष अभ्यास, शैक्षिक प्रौद्योगिकी एक विशेष अभ्यास शुरू किया जाता है। इसमें A D D D model योजना एक मॉडल में प्रयास किया जाता है कि कैसे ऑनलाइन टूल्स और शिक्षण प्लेटफॉर्म में A D F sorry E D F और A D D I E model application के बेहतर को बेहतर परिणाम में लाया जाता है। A D D I E ज्ञान उत्पादन प्रक्रिया तथा शिक्षण अनुभव अनुभव में से होते हैं। इसके पांच चरण, इसके संक्षिप्त पांच चरणों में चरणों में इसको संक्षिप्त रूप से दिया गया है। इसको एक चित्र के रूप में भी बताया गया है। अब इसको हम चित्र के रूप में देखते हैं दूसरे पैनल में। देखिए ए डी डी मॉडल को देखिए, इसमें है, पहले क्रियान्वयन होता है किसी भी चीज़ का, फिर विश्लेषण होता है, फिर डिज़ाइन होता है, फिर विकास होता है। और विकास होगा तो उसके बाद मूल्यांकन होगा। इस मॉडल का उपयोग 1950 के दशक में किया जा रहा है। 1950 के दशक से किया जा रहा है। जब इसे अमेरिका के सैन्य प्रशिक्षण में लागू किया गया था। निर्देशात्मक डिज़ाइन सिस्टम आईडीएस, जिसका एक हिस्सा A D D I E है, जो संज्ञानात्मक और व्यवहारिक मनोविज्ञान से उत्पन्न होता है। इस प्रकार के A D D I E model में D D E D D का अर्थ अभिकल्प और विकास है, अतः दिए गए विकल्पों का सही विकल्प ए है। अधिगम में शास्त्रीय, अधिगम में शास्त्रीय अनुकूलन प्रभाव एक उदाहरण है। अधिगम में शास्त्रीय अनुकूलन प्रभाव एक उदाहरण है। इसमें निहित स्मृति, इसमें क्या है? निहित स्मृति जो है सही है। इसमें कौन सा वर्ड सही है? निहित स्मृति। नेक्स्ट है, अब इसके शास्त्रीय अनुकूलन को थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। हाँ, ये अधिगम में शास्त्रीय अनुकूलन का प्रभाव, अधिगम में शास्त्रीय अनुकूलन का प्रभाव उदाहरण निहित स्मृति है। क्या है ये? उदाहरण निहित स्मृति है। शास्त्रीय अनुकूलन अनुबंधन का सिद्धांत आई आई वी पावलोव द्वारा वर्ष 1904 में प्रतिपादित किया गया। इसे शास्त्रीय अनुकूलन या अनुबंधन सिद्धांत भी कहते हैं। इसके अनुसार उद्दीपन और अनुक्रिया के बीच साहचर्य स्थापित होना ही अन, ही अनुबंधन है। इसको समझने के लिए पावलोव ने एक कुत्ते पर प्रयोग किया। इस प्रयोग में कुत्ते को खाना दिया जाता था। खाना देते ही कुत्ते के मुंह से लार आना प्रारंभ हो जाता हो जाता है हो जाता था। कुत्ते को अब कुत्ते को खाना अब कुत्ते को खाना देने से पहले घंटी बजाई जाती थी और घंटी के साथ खाना दिया जाता था। इस प्रक्रिया को कई बार दोहराया गया। बाद में जब घंटी बजाई जाती थी और भोजन नहीं दिया जाता था, इसके तुरंत बाद कुत्ते के मुंह से लार प्रारंभ आना प्रारंभ हो जाती थी। इस प्रकार का प्रयोग इस प्रकार के प्रयोग से स्पष्ट होता है कि यदि स्वाभाविक उद्दीपन के साथ अस्वाभाविक उद्दीपन दिया जाए और इसकी पुनरावृत्ति अनेक बार की जाए तो भविष्य में स्वाभाविक उद्दीपन भविष्य में स्वाभाविक उद्दीपन के हटाए जाने पर अस्वाभाविक उद्दीपन से ही वही अनुक्रिया होती है। अस्वाभाविक उद्दीपन से भी वही अनुक्रिया होती है जो स्वाभाविक उद्दीपन के साथ होती है। दिए गए विकल्पों का में सही मतलब कहने का मतलब अगर कोई अनुक्रिया बार बार की जाती है तो अगर उसका स्वाभाविक उद्दीपन हटा दिया जाता है तो उसकी जो अस्वाभाविक प्रक्रिया है वह होती रहती है। नेक्स्ट देखते हैं। स्वयं स्वयं प्लेटफार्म कक्षाओं में पढ़ाए गए सभी पाठ्यक्रमों के संचालन को सुसाध्य बनाता है। अब इसका देखते हैं डिटेल।
स्वयं जो है, स्वयं किस किस कक्षा से किस किस कक्षा तक वालों को पढ़ाने के लिए होता है? तो ये होता है किस कक्षा से? नाइन से लेके परास्नातक तक के लिए। संसार मतलब गवर्नमेंट द्वारा जो चलाया गया स्वयं, वह किस, नौवीं से लेके परास्नातक तक के छात्रों को पढ़ाने के लिए है। अब देखिए इसका थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। देखिए, स्वयं को तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहुँच पहुँच, क्षमता, गुणवत्ता। पहुँच, क्षमता और गुणवत्ता, ठीक है? पहुँच, क्षमता और गुणवत्ता। इस कार्यक्रम का उद्देश्य वंचितों को सर्वोत्तम शिक्षण अधिगम संसाधन उपलब्ध कराना। स्वयं एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कक्षा नौवीं से परास्नातक तक पढ़ाए गए सभी पाठ्यक्रमों के संचालन को सुसाध, सुसाध्य बनाता है। इसके सभी पाठ्यक्रम इंटरेक्टिव जो देश के सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ शिक्षकों द्वारा तैयार किए जाते हैं और किसी भी शिक्षार्थी के लिए मुफ्त में उपलब्ध है। क्या है ये? मुफ्त में उपलब्ध है। इस प्लेटफॉर्म इस प्लेटफॉर्म में क्रमशः क्रमशः N I O S N I O S और N C E R T स्कूली शिक्षा से संबंधित ऑनलाइन पाठ्यक्रमों की एक विस्तृत श्रृंखला का संचाल संचालन कर रहे हैं। प्रत्येक पाठ्यक्रम में पाठ्य module, video tutorial video tutorial और मूल्यांकन प्रश्न तथा स्व और स्व शिक्षा के लिए अतिरिक्त संसाधन शामिल है। इस प्रकार इसमें डी वाले विकल्प सही है। अब आगे देखते हैं इसमें क्या कह रहा है। शिक्षण के स्मृति स्तर, शिक्षण के स्मृति स्तर पर सॉरी शिक्षण के स्मृति स्तर का उद्देश्य विद्यार्थियों में तार्किक और समालोचनात्मक चिंतन को विकसित करना है। शिक्षण के स्मृति स्तर का उद्देश्य विद्यार्थियों में तार्किक और समालोचनात्मक चिंतन को विकसित करना है। ये जो है पहला वाला कथन गलत है, क्योंकि स्मृति स्तर में क्या होता है, चिंतन नहीं होता जबकि याद करना होता है। फिर कह रहा है कौन, शिक्षण के विमर्श स्तर का उद्देश्य विद्यार्थियों में स्वतंत्र चिंतन और नीति नीति निर्माण को विकसित करने का सामर्थ्य होता है, जबकि इसमें दूसरा वाला कथन सही है। कथन नंबर वन जो है, कथन नंबर वन जो है गलत है और कथन नंबर टू जो है सही है, क्योंकि विमर्श स्तर में क्या होता है, चिंतन और नीति निर्माण विकसित किए जाते हैं। आइए देखते हैं कौन सा सही है। देखिए, हाँ, डी वाला, डी वाला इसमें सही है। क्या देखिए, अब मतलब प्रथम कथन, प्रथम जो प्रथम कथन है वो असत्य है, लेकिन द्वितीय जो है सत्य है। नेक्स्ट नेक्स्ट है, शिक्षण के शिक्षण के स्मृति स्तर का उद्देश्य विद्यार्थियों में तार्किक और तार्किक और समालोचनात्मक, तार्किक और समालो तार्किक और समालोचनात्मक चिंतन विकास करना ही नहीं, अपितु उसके प्रयोगों की चिंता किए बिना तथ्यपूर्ण सूचनाओं का केवल याद रखना संज्ञानात्मक योग्यताओं को बहुत ही, संज्ञानात्मक योग्यताओं का बहुत ही सीमित प्रयोग है। कथन दो के शिक्षण के शिक्षण के विमर्श स्तर का उद्देश्य, विमर्श स्तर का उद्देश्य विद्यार्थियों में स्वतंत्र चिंतन और नीति निर्माण को विकसित करने का सामर्थ्य पैदा करना है। इसमें विद्यार्थियों में संज्ञानात्मक योग्यताओं की वृद्धि की जाती है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। सिक्स वाला। हाँ। स्वयं जैसे मंच के माध्यम से प्रदत्त पाठ्यक्रम सामग्री अधिगमकर्ताओं को किसी भी समय, किसी भी समय, किसी भी स्थान पर पढ़ने योग्य, पढ़ने तथा उपयोग में सहायता करती है। ये बात सही है। हम्म। कि स्वयं के मंच पर मतलब किसी भी समय आप प्रदत्त पाठ्यक्रम और सामग्री अधिगमकर्ताओं को किसी भी समय और किसी भी स्थान पर पढ़ने योग्य में सहायता करती है। फिर कह रहा है चर्चा बोर्ड अतुल्यकालिक माध्यम के रूप में, चर्चा बोर्ड अतु, अतुल्यकालिक माध्यम के रूप में कार्य करते हैं क्योंकि कोई भी अधिगमकर्ता किसी भी समय, किसी भी समय पर प्रश्न या उत्तर पोस्ट कर सकता है। ये दोनों सही है, इसमें कथन, दोनों कथन क्या है, सही है, दोनों कथन सही है। नेक्स्ट इसका थोड़ा डिटेल देख लेते हैं। हम्म। स्वयं भारत सरकार द्वारा, स्वयं जो है ये स्वयं संस्थान जो है भारत सर, स्वयं जो है भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया एक कार्यक्रम है जिसमें नी, शिक्षा नीति के तीन प्रमुख सिद्धांत दिए हैं। तीन प्रमुख सिद्धांत दिए गए हैं, कौन-कौन से? पहला है पहुंच, दूसरा है इक्वालिटी यानी सम, सम, समानता या समता, तीसरा है गुणवत्ता को प्राप्त करने के लिए डिजाइन किया गया। इस मंच के माध्यम से प्रदत्त पाठ्यक्रमों की सामग्री अधिगमकर्ताओं को किसी भी समय और किसी भी स्थान पर पढ़ने, उपयोग करने में सहायता देती। इस प्रकार का कथन सत्य है। कथन द्वितीय कथन के अनुसार चर्चा बोर्ड अतुल्यकालिक, चर्चा बोर्ड अतुल्यकालिक माध्यम के रूप में कार्य करते हैं। चर्चा बोर्ड अतुल्यकालिक माध्यम के रूप में कार्य करते हैं क्योंकि कोई भी अधिगमकर्ता, क्योंकि कोई भी अधिगमकर्ता किसी भी समय पर प्रश्न या उत्तर पोस्ट कर सकता है। यानी दोनों कथन सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण केंद्रीय केंद्रीय कक्षा प्रबंधन की विशेषताएँ हैं? कौन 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 सी शिक्षण जो है केंद्रीय कक्षा शिक्षण की विशेषताएँ, इसमें क्या है? इसमें दूसरा और बी और डी सही है। कौन सा कौन सा? शिक्षण, शिक्षक एकमात्र नेता है। दूसरा, विद्यार्थियों को सीमित उत्तरदायित्व की अनुमति दी जाती है, क्योंकि शिक्षण केंद्रित पाठ्यक्रम के बारे में कह रहा है, शिक्षण केंद्रित, तो इसमें शिक्षण केंद्रित क्या होगा? शिक्षक एकमात्र नेता है और दूसरा है विद्यार्थियों को सीमित उत्तरदायित्व की अनुमति दी जाती है। आइए देखते हैं थोड़ा इसका डिटेल। यहाँ यानी सी वाला सही है, बी और डी सही है आपका। देखिए, शिक्षण केंद्रित कक्षा प्रबंधन की विशेषताएँ, शिक्षक एकमात्र नेता होता है, विद्यार्थियों को सीमित उत्तरदायित्व की अनुमति दी जाती है। वस्तुतः एक शिक्षक का वास्तविक कार्यक्षेत्र उसकी कक्षा है। कक्षा ही वह कार्यशाला है जहाँ वह अपने ज्ञान तथा व्यवस्था के माध्यम से छात्रों के व्यक्तित्व को उचित दिशा निर्देश प्रदान करता है। शिक्षक का कार्य केवल विषय ज्ञान निष्पादन नहीं, अपितु कक्षा अधिगम से जुड़ी समस्त व्यवस्था प्रबंधन भी है। एक व्यक्ति, क्वेश्चन नंबर आठ, एक व्यक्ति अनेक दिनों तक बीजगणित बीजगणित में रैखीय समीकरण का समाधान करता है और रैखिक समस्याओं के समाधान में क्रमिक रूप से अधिक दक्ष हो जाता है। वह समस्याओं के समाधान में न केवल अधिक सटीक हो जाता है बल्कि अधिक तेजी से समस्याओं का समाधान करता है। निष्पादन में यह क्रमिक सुधार रूपांतरण रूपांतरण का एक रूप है, जिसका नाम है, जिसको सीखने का अधिगम कहा जाता है। जिसको सीखने का अधिगम मतलब कोई अगर टीचर है, किसी भी पाठ्यक्रम को अगर लगातार उसको पढ़ा रहा है तो क्या हो जाएगा, उस चीज़ में वह तेज़ी से उसे सीख जाएगा और उससे जो गलतियाँ हैं वो होना समाप्त हो जाएँगी। यानी यह सीखने का अधिगम, इसको कहते हैं सीखने का अधिगम। थोड़ा आइए इसको डिटेल देख लेते हैं। सीखने का अधिगम, यदि यदि कह रहा है, सॉरी, एक व्यक्ति अनेक दिनों तक बीजगणित में, एक व्यक्ति जो है अनेक दिनों तक बीजगणित में रैखिक समीकरण का समाधान करता है और रैखिक समस्याओं के समाधान में क्रमिक रूप से अधिक दक्ष हो, हो जाता है। वह समस्याओं के समाधान में न केवल अधिक सटीक हो जाता है बल्कि अधिक तेजी से समस्याओं के समाधान करता है। निष्पादन में यह क्रमिक सुधार रूपांतरण रूपांतरण का एक रूप है जिसको सीखने के अधिगम के नाम से जाना जाता है। इसको सीखने के अधिगम के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं।
कह रहा है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षण की व्याख्यान पद्धति का सर्वोत्तम ढंग करता है? कौन सी पद्धति है शिक्षण की व्याख्यान पद्धति के वर्णन का सर्वोत्तम ढंग करता है? इसमें बी वाला सही है। सुबोध भाषा में विषय वस्तु विषय वस्तु प्रस्तुति, सुबोध भाषा में विषय वस्तु प्रस्तुति जो है इसका सही आंसर है शिक्षण के व्याख्यान पद्धति का वर्णन सर्वोत्तम सर्वोत्तम ढंग से करता है। सुबोध भाषा में विषय वस्तु की प्रस्तुति, यह इसका सही आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए, सुबोध भाषा, सुबोध भाषा में विषय वस्तु की प्रस्तुति जिसमें विद्यार्थी आसानी से समझ सके और नोट करने वाले तथ्यों को नोट कर, कर सके भी कर सके। इसमें विद्यार्थी के स्मृति पटल पर विषय व उससे जुड़े तथ्य समझ सके, आसानी से अंकित हो सके। अब क्या है, एक बालक सर्वप्रथम विविध वस्तुओं और पुरुषों, महिलाओं, पशुओं, पक्षियों के मध्य भेद कर पाना सीखता है। ठीक है, एक बालक सर्वोत्तम सर्वप्रथम विधि विविध वस्तुओं जैसे पुरुषों, महिलाओं, पशुओं, पक्षियों के मध्य भेद कर भेद कर पाना सीखता है और बाद में वह एकल अवधारणा निर्मित करने हेतु एक विभेदित अवधारणा को एक कर देता है। इसका जो है आंसर होगा सी, सामान्यीकरण। इसका क्या होगा आंसर? सामान्यीकरण। मतलब बहुत सारी चीज़ों में भेद कर पाना फिर उसको एक एकीकरण कर, कर पाना क्या कहलाता है? सामान्यीकरण। अब आइए थोड़ा इसका डिटेल देखते हैं सामान्यीकरण का। देखिए, जब कोई शोधार्थी बालक विविध वस्तुओं जैसे पुरुषों, महिलाओं, पशुओं, पक्षियों के मध्य भेद कर पाना सीखता है और जान लेता है कि जान लेता है और उसके बाद वह एकल अवधारणा निर्मित करने हेतु एक विभेदित एक विभेदित अवधारणा को एक कर देता है। एकल अवधारणा निर्मित करने हेतु एक विभेदित अवधारणा को एक कर देता है तो उसे क्या कहते हैं? सामान्यीकरण कहते हैं। वस्तुतः इसमें एक परिकल्पना का यदि परीक्षण किया जाता है और दावों को और दावों को कई बार बरकरार रखा जाता है तो शोधार्थी में सामान्यीकरण पर पहुंचना संभव हो जाता है। शोध का वास्तविक मूल्य सामान्यीकरण पर पहुंचने की क्षमता निहित निहित होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा पाठ्यचर्या विकास मॉडल गैर विकास मॉडल गैर तकनीकी गैर वैज्ञानिक मॉडल के अंतर्गत आता है? इसमें जो है कौन वाला सही है? डी। डी वाला सही, मुक्त कक्षा, मुक्त मुक्त कक्षा कक्ष मॉडल। मुक्त कक्षा कक्ष मॉडल जो है पाठ्यचर्या का गैर तकनीकी गैर वैज्ञानिक मॉडल के अंतर्गत आता है, मुक्त कक्षा कक्ष मॉडल। आइए इसका थोड़ा डिटेल देखते हैं। हम्म, देखिए, पाठ्यचर्या में विद्यार्थी, पाठ्यचर्या में विद्यार्थी के विद्यालय या उसके बाहर वे सभी अनुभव शामिल है जो अध्ययन कार्यक्रम में रखे जाते हैं, जिसका आयोजन बालकों के मानसिक, शारीरिक, संवेगात्मक तथा सामाजिक, आध्यात्मिक तथा नैतिक स्तर पर विकास, स्तर पर, पर विकास में सहायता करते हैं। पाठ्यचर्या मॉडल, पाठ्यचर्या विकास मॉडल कई प्रकार के होते हैं, जिसमें मुक्त कक्षा कक्ष मॉडल गैर तकनीकी गैर वैज्ञानिक मॉडल के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है किसी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति अथवा समूह की कलाकृतियाँ, संसाधन और उपलब्धियों का डिजिटल, डिजिटीय, डिजिटी संग्रह है। किसी व्यक्ति अथवा समूह की कलाकृतियों, संसाधन और उपलब्धियों का का डिजिटी संग्रह है जो व्यक्तिगत ऑनलाइन स्थान निर्मित करते हैं। वे डिजिटल, वे डिजिटल अधिगम प्लेटफॉर्म कहलाते हैं। देखिए इसमें कौन कौन से ऑप्शन दिए गए हैं। कौन कौन से हैं? तो बी वाला सही है, ई पोर्टफोलियो। ई पोर्टफोलियो जो है इसमें ये वाला सही है आपका, ई पोर्टफोलियो। अब ई पोर्टफोलियो पोलियो क्या है, आइए इसके बारे में देखते हैं। जो जो मतलब अध्ययन कार्य जो डिजिटल फॉर्म में बदल जाता है उसको ई पोर्टफोलियो कहते हैं। ई ई पोर्टफोलियो क्या क्या है, क्या है? हम्म, चलिए देखते हैं। ई पोर्टफोलियो किसी ई पोर्टफोलियो किसी व्यक्ति अथवा समूह की कलाकृतियों, संसाधन। ई पोर्टफोलियो क्या होता है? किसी व्यक्ति अथवा समूह की कलाकृतियों, संसाधन, उपलब्धियों का डिजिटल डिजिटली संग्रह होता है। ई पोर्टफोलियो क्या होता है? किसी व्यक्ति अथवा समूह की कलाकृतियों, संसाधन, उपलब्धि उपलब्धियों का डिजिटली संग्रह होता है जो व्यक्तिगत ऑनलाइन स्थान निर्मित करते हैं। वे डिजिटल अधिगम प्लेटफॉर्म कहलाते हैं। पोर्टफोलियो के प्रकार, पोर्टफोलियो कितने प्रकार के होते हैं?
जनरेट एवं रे, सॉरी जीनेर एवं रे के अनुसार, जीने, जीनेर और रे के अनुसार जो होते हैं, कितने प्रकार के पोर्टफोलियो हैं। पहला है अधिगम पोर्टफोलियो, पहला है आपका अधिगम पोर्टफोलियो, दूसरा है प्रमाण पोर्टफोलियो, दूसरा है प्रमाण पोर्टफोलियो, तीसरा है प्रदर्शन पोर्टफोलियो। पहला है अधिगम पोर्टफोलियो, दूसरा है प्रमाण पोर्टफोलियो, तीसरा है प्रदर्शन पोर्टफोलियो। ई पोर्टफोलियो के ता, से तात्पर्य है डिजिटल रूप में संग्रहित एवं संरक्षित प्रमाण पत्रों से है। ई पोर्टफोलियो से तात्पर्य है डिजिटल रूप से संग्रहित और संग्रह संरक्षित प्रमाण पत्रों से, जो किसी व्यक्ति के कठिन श्रम, रचनात्मक सहयोग को निरूपित एवं प्र, प्र, प्रतिबंधित करते हैं, प्रतिबिंबित करते हैं। इसे digital portfolio portfolio web portfolio के नाम से भी संबोधित किया जाता है। इसे डिजिटल पोर्टफोलियो या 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 वेब पोर्टफोलियो के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए, जैस्मीन ने अपने रसायन विज्ञान की जैस्मीन ने अपने रसायन विज्ञान की प्रयोगशाला कक्षा में अपनी प्रयोगशाला परीक्षा के समय पाँच समय एक पाँच मिली पीटेट का प्रयोग किया, पीपेट का पीपेट का प्रयोग किया, किंतु पाठ्यांक पाठ्यांक सही नहीं था। जब वह हतोत्साहित होने लगी तब उसकी उसकी मित्र रंजीता ने उसे पीपेट को ठीक से पकड़ने और रसायन का सही ढंग, रसायन को सही ढंग से डालने का सुझाव दिया। अब उसने सफलता प्राप्त की, अपेक्षित और अपेक्षित परिणाम प्राप्त किए। यह किस प्रकार का उदाहरण है? यह जो है किस प्रकार का उदाहरण है? यह समीपस्थ विकास का के क्षेत्र में उदाहरण है। इस उदाहरण का नाम क्या है? समीपस्थ, यानी कोई काम हम कर रहे हैं और उस काम को करने में कोई और अगर हमारी मदद करता है और वो काम मेरा नहीं हो पा रहा है, गलत तरीके से हो रहा है, कोई उसमें मेरा मदद करता है, उसे कहते हैं समीपस्थ विकास क्षेत्र। अब आइए इसको थोड़ा डिटेल में देखते हैं। हम्म जैस्मीन महोदय, जैस्मीन महोदया ने अपने रसायन विज्ञान की प्रयोगशाला कक्षा कक्ष कक्ष परीक्षण के समय एक पाँच मिली पाँच मिली पीपेट का प्रयोग किया, किंतु पाठ्यांक सही नहीं था। जब वे हते हतोत्साहित होने लगी तब उनका मित्र तब उनकी मित्र रंजीता ने उन्हें सुझाव दिया कि पिपेट ठीक से पकड़े और रसायन को सही मात्रा के रूप में डालें। इस सुझाव के पश्चात जैस्मीन को सफलता मिली और अपेक्षित परिणाम प्रा, भी प्राप्त हुए। यह यह समीपस्थ विकास का उदाहरण है। यह क्या है? समीपस्थ विकास का उदाहरण है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन प्रेक्षण अधिगम बेंडूरा के अधिगम संबंधी सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत के परिणाम, परिणामों में से एक है? कौन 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 से जो है, कह रहा है निम्नलिखित कौन सा प्रेक्षण अधिगम बेंडूरा के अधिगम संबंधी सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत के परिणामों के तत्व में से एक है? कौन कौन से हैं? अब आइए इसको देखते हैं इसके उदाहरण में। नेक्स्ट है। हम्म। पंद्रह। Okay friends, thanks for watching my video. Please like my channel, please subscribe my channel.